हुआ एक वालयाँ वॉलकम एक टूर्पामिसे इंडिया मेडिसंस आज की इस फीडियो में हम बात करने वाले हैं पुरा डिटेल में जानेंगे कि जिस प्रोड़क्ट के पारे में आज हम बात करेंगे इसका कॉमपोजिशन क्या होता है कहा कहा पर इस्तिमाल कर सकते हैं कैसे इस्तिमाल कर सकते हैं और सावधानिया क्या-क्या बरतिनी चाहिए इनी प्रमोबिंदो पर हम बात करेंगे और जो मार्किट के अंदर ये प्रोड़क्ट जाना जाता है इसका नाम है दिव्य आरोग्य वर्धिनी वटी तो हम बिसिकली शुरुवात करते हैं इसके कॉप होता है शुद्शिलाजीत होता है शुद्गूगल होता है चितरकमूल होता है कुटकी होता है नीम पत्र का रस होता है नीम के पत्तों का हरण होता है बहेडा होता है और आमला होता है अब बात आ जाती है कि आप इसे इस्तिमाल कहां कहां पर कर सकते हैं ये हमारे इसकिन औ और लीवर डिस ओर्डर में इस्तिमाल किया जाता है मतलब तवचा से सम्मंधित समस्याएं और हमारे लीवर से सम्मंधित समस्याएं उनमें इस्तिमाल किया जाता है और जब किसी को उबेसिटी यानि की मोटापा या क्रोनिक फिवर जीन ज्वर हो जाता है काफी लंबे समय स बुखार है उन समस्याव में इसका इस्तमाल किया जाता है जो की है दिव्याय आरोक्य वर्दनी वटी अब बात आती है इसे और कहां इस्तमाल कर सकते हैं जब हमारे शरीर में वीकनेस आती है कमजोरी आती है तो हमारे शरीर को स्ट्रेंग यानि कि ताकत प्रदार करने के लि और भैतर रहेगा कि इसे इस्तिमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर की सहा जरूर ले ले जो डॉक्टर आपका मेडिकल चेकप करने के बाद आपको डोस और डिरेक्शन देगा उन्हीं इंस्ट्रक्शन को आप इस्ट्रिक्टरी फॉलो गरें अब बात आ जाती है कि इसमें सावधानी क्या-क्या बरतनी चाहिए इस दवा को इस्तिमाल करने से पहले एक बार लेबल अच्छे से पढ़ ले ठंडी और सूखी जगा पर रखें सनलाइट से कभी एक्सपोज ना करें छोटे बच्चों की पहुत से दूर रखना है और उनकी नजर से दूर रखना है द बने रहें फामेसी इंडिया मेडिसिन के साथ आप हमें वाटसेप और टेलीग्राम चैनल के तुरूब फॉलव कर सकते हैं लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये गए हैं साथी साथ डाउनलोड कीजिए फामेसी इंडिया मोबाईल आप गूगल प्ले स्टोर पेसिंद के साथ और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें